हेलो दोस्तों नमस्कार। आज आपको अपने चैनल EXAM CRACK में एडुटेरिया बुक का बिहार दरोगा का जो वॉल्यूम वन प्रैक्टिस सेट निकाला गया है, इसका सेट नंबर ग्यारह का सॉल्यूशन कराया जा रहा है। वीडियो में लास्ट तक बने रहें, जिससे कि आपको आगामी बिहार दरोगा एग्जाम या BIHAR POLICE एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्नों का सेट रहता है, जो कि एग्जाम में काफ़ी फ़ायदेमंद होगा। और यदि आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन बटन को दबा दें, जिससे कि आपको आगामी एग्जाम में जो भी सेट डाला जाएगा उसका जो है आपको नोटिफिकेशन पहले प्राप्त हो जाएगा। आइए एक नंबर प्रश्न से देखते हैं। प्रश्न संख्या एक है, भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाने से के लिए कम से कम कितने दिन पूर्व सूचना देना आवश्यक होता है? तो चौदह दिन पूर्व सूचना देना अनिवार्य होता है। महाभियोग की चर्चा अनुच्छेद इकसठ में है। सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीश नियुक्त होने के लिए व्यक्ति को कम से कम कितने वर्ष उच्च न्यायालय में एडवोकेट वकील के तौर पर होना चाहिए? तो दस वर्ष होना चाहिए। नागरिकता प्राप्त करने के लिए शर्तें निर्धारित करने वाला सक्षम निकाय कौन सा है? तो नागरिकता का जो कानून बना सकता है संसद बना सकता है। अनुच्छेद ग्यारह के तहत यह प्रावधान अधिकार संसद को है। अगला प्रश्न है, लेखानुदान संघ सरकार को अनुमति प्रदान करता है। क्या प्रदान करता है? तो लेखानुदान जो होता है निश्चित अवधि के लिए भारतीय संचित निधि से धन निकालने के लिए जो है लेखानुदान पारित किया जाता है। संविधान के भाग और उसके विषय में सही मिलान करना है, कौन सा मिलान सही है? तो देख ले रहे हैं, भाग चार में राज्य के निदेशक तत्व की चर्चा है, भाग आठ में संघ राज्य क्षेत्र का चर्चा है, भाग सत्रह में जो है राजभाषा की चर्चा है, भाग अठारह में आपात उपबंध का चर्चा है। तो इसके अकॉर्डिंग आंसर क्या हो जाएगा? एक दो चार तीन, एक दो चार तीन ऑप्शन हो जाएगा सी नंबर ऑप्शन। अगला प्रश्न संख्या देखते हैं, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति वित्त आयोग की सिफारिशों को संसद के प्रत्येक सदन के समक्ष रखवाता है? तो अनुच्छेद दो सौ इक्यासी के तहत संसद के प्रतिवेदन को रखवाता है, जबकि अनुच्छेद दो सौ अस्सी में वित्त आयोग के गठन का प्रावधान किया गया। अनुच्छेद दो सौ सतासी में जो है विद्युत कर पर छूट से प्रावधान है अनुच्छेद दो सौ सतासी में। राष्ट्रपति के पद हेतु निम्नलिखित में से कौन सा अर्हता शामिल नहीं है? कौन सा प्रावधान नहीं होना चाहिए? पैंतीस वर्ष होना चाहिए, सही है। लोकसभा के सदस्य निर्वाचित होने के योग्य होना चाहिए, कम से कम पचास प्रस्तावक होना चाहिए, यह भी सही है। और सौ अनुमोदक नहीं, पचास अनुमोदक और पचास प्रस्तावक होता है। आंसर हो जाएगा डी नंबर। प्रश्न संख्या आठ देखते हैं। आठ करा संविधान सभा में चुनाव में कांग्रेस कितने सीटें प्राप्त की थी? तो कांग्रेस दो सौ आठ सीटों को प्राप्त किया था। आंसर हो जाएगा सी नंबर। निम्नलिखित में से किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा शहरी स्थानीय निकाय को संवैधानिक दर्जा का प्रावधान दिया गया? तो शहरी को चौहत्तरवां के तहत दिया गया था, जबकि ग्रामीण को तिहत्तरवां के तहत। तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे बी नंबर।
राज्यसभा के संदर्भ में कथन पे विचार करना है, क्या कथन सही, इसमें कह रहा है कौन सा कथन सही है, सही कथन पहचान करना। यह एक अस्थायी सदन है, सही है। प्रत्येक दो वर्ष में दो तिहाई, यह गलत है, एक, एक तिहाई सदस्य अवकाश ग्रहण करता। राज्यसभा सदस्यों का चुनाव प्रत्यक्ष होता है, गलत है, यह अप्रत्यक्ष तरीके से होता है। उपराष्ट्रपति को हटाने के लिए राज्यसभा में ही प्रस्ताव लाया जा सकता है, तो यह कथन सही है। आंसर हो जाएगा एक और चार सही है, ऑप्शन हो जाएगा सी नंबर। भारतीय इतिहास का सबसे अच्छा क्रमबद्ध वर्णन पुराणों में मिलता है। पुराणों में सबसे प्राचीन पुराण कौन सा है? तो सबसे प्राचीन पुराण मत्स्य पुराण है। मेगास्थनीज ने अपनी पुस्तक इंडिका में भारतीय समाज को कितने भागों में विभाजित किया? तो टोटल सात भागों में विभाजित किया। आंसर हो जाएगा सी नंबर। मुगल काल में न्याय का सर्वोच्च अधिकारी सम्राट होता था। सम्राट के बाद न्याय का सर्वोच्च अधिकारी कौन होता था? तो सम्राट के बाद जो होता था प्रधान काजी होता था, ऑप्शन बी नंबर। निम्नलिखित में से किस भारतीय सेना ने खिलाफत आंदोलन का समर्थन नहीं किया था? तो मदन मोहन मालवीय ने खिलाफत आंदोलन का समर्थन नहीं किया था, बाकी जे एल नेहरू, महात्मा गांधी, मोहम्मद अली किया था। दक्कन एजुकेशन सोसाइटी की स्थापना किसने किया था? तो दक्कन एजुकेशन सोसाइटी की स्थापना बाल गंगाधर तिलक के द्वारा किया गया था और इसकी स्थापना 1880 ईस्वी में किया गया था। अगला प्रश्न संख्या देखते हैं सोलह नंबर। राजा रंजीत सिंह को राजा की उपाधि किसने दिया था? राजा रंजीत सिंह को राजा की उपाधि जमान शाह के द्वारा दिया गया था, क्योंकि जमान शाह ने जब आक्रमण किया था तो उसका तोप जो है सिंधु नदी में डूब गया था, उसे जो है रंजीत सिंह के द्वारा निकलवा करके उसे वापस कर दिया गया था। इसी के उपलक्ष्य में जमान शाह के द्वारा रंजीत सिंह को राजा की उपाधि दिया गया था। अगला प्रश्न संख्या, वह सुल्तान कौन था जिसने खलीफा के अधिकार को मानने से इनकार कर दिया था? तो खलीफा के अधिकार को मानने से इनकार करने वाला शासक था अलाउद्दीन खिलजी, जबकि मुबारक खिलजी ने अपने आप को स्वयं का खलीफा घोषित कर लिया था। अगला प्रश्न संख्या देखते हैं, प्रश्न संख्या अठारह में करा भगवान बुद्ध के उपदेशों का संग्रह। भगवान बुद्ध के जो उपदेश का संग्रह है वह सुत्त पिटक में है। आंसर क्या हो जाएगा? ए नंबर। जबकि उसके नियम का जो संग्रह है नियम विनय पिटक में है। आंसर हो जाएगा ए नंबर। निम्नलिखित में से कौन सा सही सुमेलित है? तो बरीद शाही का आमिर अली बरीद ने स्थापना किया था, यह सही है। जबकि आदिल शाही, आदिल शाही की स्थापना यूसुफ आदिल शाह के द्वारा किया गया था। कुतुब शाही का स्थापना कुली कुतुब शाह के द्वारा किया गया था। इमाद शाही, इमाद शाही के जो स्थापना किया था फतेह उल्लाह के द्वारा किया गया था, फतेह उल्लाह इमाद शाह नाम था। और जो अ, मलिक अहमद है, मलिक अहमद के द्वारा निजाम शाही वंश का स्थापना किया गया था। बहमनी साम्राज्य की स्थापना कब हुआ था? बहमनी साम्राज्य की स्थापना तेरह सौ सैंतालीस ईस्वी में हुआ था, जबकि संगम वंश की स्थापना तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में हुआ था। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट से बचने के लिए बंगाली से अंग्रेजी भाषा में परिवर्तित कर दी जाने वाली पत्रिका कौन थी? तो अमृत बाजार पत्रिका।
साइमन कमीशन का भारत आगमन कब हुआ था? साइमन कमीशन का जो भारत आगमन हुआ था वह हुआ था फरवरी 1928 ईस्वी में, जबकि साइमन कमीशन का गठन उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में हुआ था। विश्व सांख्यिकी दिवस कब मनाया जाता है? विश्व सांख्यिकी दिवस 20 अक्टूबर को मनाया जाता है, जबकि राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस रहेगा तो 29 जून को हो जाएगा। घूमर लोक नृत्य का संबंध किससे? घूमर लोक नृत्य का संबंध राजस्थान से। ऑप्शन हो जाएगा बी नंबर। अगला करा होलकर ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? होलकर ट्रॉफी का संबंध है ब्रिज खेल से। ऑप्शन हो जाएगा सी नंबर। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो की स्थापना किस वर्ष में की गई थी? तो इसरो का जो स्थापना हुआ था पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी को किया गया था। वर्तमान और इसरो का मुख्यालय बेंगलुरु में है। वर्तमान में राष्ट्रमंडल के सदस्य देशों की संख्या कितना है? तो वर्तमान में जो राष्ट्रमंडल के सदस्य देखें टोटल छप्पन हो गया। दो नए देश 2022 में जुड़ा है, एक जो जुड़ा है गैबन जुड़ा है, पहले चौवन था वर्तमान में छप्पन है, गैबन और दूसरा टोगो, ये दोनों देश राष्ट्रमंडल में शामिल हुआ। तो आंसर हो जाएगा सी नंबर। निम्नलिखित में से कौन सबसे चौड़ी जलसंधि है? चौड़ी जलसंधि पूछा गया तो चौड़ी जलसंधि हो जाएगा डेविस जलसंधि, जबकि सबसे चौड़ी जलप्रपात पूछेगा तो खोन जलप्रपात हो जाएगा। और सबसे विशाल जलसंधि टार्टर है। टिटिकाका सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित झील है। उनतीस नंबर प्रश्न देखते हैं, मिस्र देश के संसद को क्या नाम दिया गया? तो मिस्र देश के संसद का नाम हो जाएगा पीपुल्स असेंबली। ऑप्शन हो जाएगा बी नंबर। जबकि नेशनल असेंबली फ्रांस के संसद का कहा जाता है, पार्लियामेंट यूके के कहा जाता है ब्रिटेन के संसद को, नेशनल पीपुल्स कांग्रेस चीन के संसद का नाम है। परितंत्र के खाद्य श्रृंखला में अपघटक जीव कहलाता है कौन सा? अपघटक में आता है कवक, गोलकृमि, जीवाणु, ये सभी हो जाएगा। Answer D number. Silent valley परियोजना किस राज्य से संबंधित है? तो साइलेंट वैली परियोजना केरल राज्य से संबंधित है। भारतीय राष्ट्रीय जैविक विविधता प्राधिकरण को कब स्थापित किया गया था? इसका स्थापना किया गया था 2003 ईस्वी में। इसका हेडक्वार्टर जो है चेन्नई में इसका मुख्यालय है। आंसर हो जाएगा बी नंबर। भारत के राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू का अपने पद के अनुसार क्रम में कैमे है? तो यह पंद्रहवें, ऑप्शन सी नंबर। संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार आयोग के नए प्रमुख कौन बने हैं? तो Volker Turk, option B number. विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2022 से भारत का स्थान क्या है? तो विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2022 में भारत का स्थान जो है 150 नंबर है, जबकि अब 2023 का रिपोर्ट भी जारी कर दिया गया है, इसलिए 2023 का याद रखना 161 नंबर पर। आंसर हो जाएगा सी नंबर प्रश्न के अकॉर्डिंग 2023 का एक सौ इकसठवें स्थान पर है।
अगला प्रश्न क्या है, धर्म गार्जियन युद्ध अभ्यास 2022 का आयोजन कहाँ किया गया? धर्म गार्जियन जो युद्ध अभ्यास है यह भारत और जापान के बीच किया जाता है। इसका आयोजन कर्नाटक के बेलगांव में किया गया। आंसर हो जाएगा ए नंबर। कुल कितनी महिलाओं को पद्म पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया? तो महिलाओं को टोटल चौंतीस महिलाओं को दिया गया, लेकिन कुल व्यक्ति रहेगा तो टोटल 128 लोगों को दिया गया, जिसमें चौंतीस महिलाओं को दिया गया। अगला प्रश्न संख्या देखते हैं, ढाका अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल में किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ फिल्म अवार्ड दिया गया है? तो कुझंगल को दिया गया। निम्नलिखित में से किसे रसायन के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया? कैरोलिन बटोर्जी, के शार्पलेस और मोर्टन मेल्डल्स को शामिल किया गया। कोप अट्ठाईस संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो 2023 में यूएई में किया जाएगा, जबकि 2022 ईस्वी में मिस्र में आयोजन किया गया है कोप सत्ताईस का। प्रश्न संख्या इकतालीस में ग्लोबल फॉर्चून 500 की सूची में किस भारतीय कंपनी को अंठानवा स्थान प्राप्त किया गया? तो अंठानवे स्थान पे जो भारतीय कंपनी रहा एल आई सी जो है अंठानवे नंबर पर रहा। आंसर क्या हो जाएगा? बी नंबर, जबकि रिलायंस का स्थान 104 नंबर था। प्रश्न संख्या बयालीस नंबर, यूएस ओपन 2022 के महिला एकल का खिताब किसने जीता है? तो महिला एकल का खिताब ईगा स्वितेक के द्वारा जीता गया, जबकि पुरुष एकल का खिताब पूछेगा तो पुरुष कार्लोस अल्काराज के द्वारा जीता गया यूएस ओपन 2022 का खिताब। अगला प्रश्न संख्या 2026 में आयोजित होने वाले राष्ट्रमंडल खेल का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो ऑस्ट्रेलिया में किया जाएगा, जबकि 2022 का बर्मिंघम किया गया। हिम प्रहरी योजना की शुरुआत किस राज्य सरकार द्वारा किया गया है? तो हिम प्रहरी योजना उत्तराखंड राज्य के द्वारा किया गया है। निम्नलिखित पुस्तक एवं लेखक में कौन सा सुमेलित नहीं है? गलत बताना। द लास्ट हीरोज के पी साईनाथ सही है, इंडोमिटेबल के अरुंधति भट्टाचार्य सही है, a nation to protect Priyam Gandhi यह भी सही है, द टेन ट्रिलियन ड्रीम तो इसका जो है जयंत घोषाल ना होकर के इसका हो जाएगा सौरभ चंद्र गर्ग, सौरभ चंद्र गर्ग। आंसर क्या हो जाएगा? तो डी नंबर ऑप्शन। राष्ट्रीय जनजातीय महोत्सव का आयोजन 2022 में कहाँ किया गया था? तो 2022 ईस्वी में छत्तीसगढ़ के रायपुर में किया गया, जबकि 2023 ईस्वी में नई दिल्ली में किया गया। अगला प्रश्न क्या है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अटल ब्रिज का उद्घाटन किस नदी पर किया? अटल ब्रिज का जो उद्घाटन किया साबरमती नदी पर किया, ऑप्शन हो जाएगा। और इसका लंबाई जो है दस दशमलव पाँच किलोमीटर, आंसर सॉरी इसका लंबाई तीन सौ मीटर है। साबरमती पुल पे किया गया, इसका लंबाई तीन सौ मीटर है। अगला करा है कि जल विद्युत एवं सौर ऊर्जा से संचालित भारत का पहला हवाई अड्डा कौन बना है? तो इंदिरा गांधी हवाई अड्डा जो कि नई दिल्ली में स्थित है। विश्व की सबसे लंबी राजमार्ग सुरंग अटल सुरंग है। अटल सुरंग की चौड़ाई कितनी है? तो इसकी चौड़ाई है दस दशमलव पाँच मीटर, जबकि इसकी लंबाई है नौ दशमलव दो मीटर। आंसर क्या आ जाएगा?
सॉरी नौ दशमलव दो मीटर नहीं, नौ दशमलव दो किलोमीटर हो जाएगा लंबाई, चौड़ाई दस दशमलव पाँच मीटर है। कुंभ मेला को किस वर्ष अमूर्त सांस्कृतिक विरासत सूची में शामिल किया गया था? तो कुंभ मेला को शामिल किया गया था 2017 ईस्वी में, जबकि योगा को जो शामिल किया गया था योग को 2016 ईस्वी में। कच्चे इस्पात के उत्पादन में भारत का स्थान कौन सा है? तो कच्चे इस्पात के उत्पादन में भारत को दूसरा स्थान पर है। मेडिसिन फ्रॉम the sky परियोजना की शुरुआत किस राज्य के द्वारा किया गया है? तो यह तेलंगाना राज्य के द्वारा किया गया है। काजू वैली आर्द्रभूमि क्षेत्र का संबंध किस राज्य से है? तो यह तमिलनाडु से। आंसर क्या हो जाएगा? सी नंबर। भारतीय नौसेना द्वारा किस पनडुब्बी को हाल ही में सेवा मुक्त किया गया? तो आईएनएस सिंधु ध्वज को सेवा मुक्त किया गया। पैंतीस सालों के सेवा के बाद सेवा मुक्त किया गया। इसको सेवा मुक्त किया गया जुलाई 2022 ईस्वी में। मासिक धर्म स्वच्छता प्रबंधन योजना प्रारंभ करने वाला बिहार का पहला जिला कौन बना है? तो यह पूर्णिया जिला बना। आंसर क्या हो जाएगा? D number. हाल ही में लीला रे का निधन हो गया, वह उसका संबंध किससे है? तो यह मैथिली के साहित्यकार थे। ऑप्शन हो जाएगा ए नंबर, साहित्य से, मैथिली कवि थे। ज-, जनजातीय गौरव दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है कब? तो पंद्रह नवंबर को मनाया जाता है, बिरसा मुंडा के जन्म के उपलक्ष्य में, जन्मतिथि के याद में। निम्नलिखित में से कौन सा जलप्रपात राजस्थान में नहीं है? नहीं जो बताना है, चुलिया, पुनासा, मेनाल, ये सभी राजस्थान का है, लेकिन पायकारा जलप्रपात यह तमिलनाडु में पड़ता है, नीलगिरी क्षेत्र में। आंसर हो जाएगा डी नंबर। प्रसिद्ध पर्वत कंचनजंगा किस हिमालय का भाग है? कंचनजंगा जो पर्वत है वह हिमाद्री या इसी को बृहत हिमालय बोला जाता है, इसी का भाग है। दिए गए विकल्पों में से किस राज्य से होकर के भारत का मानक समय नहीं गुजरता? ऊपर उत्तर प्रदेश से गुजरता है, मध्य प्रदेश से, उड़ीसा से और आंध्र प्रदेश से गुजरता है और छत्तीसगढ़ से गुजरता है, झारखंड से न गुजरता है। भारत के साथ कितने भारतीय राज्य सीमा साझा करता है? तो सॉरी, भूटान के साथ कितने भारतीय राज्य सीमा साझा करता है? तो भूटान के साथ जो सीमा साझा करता है वो सिक्किम हो जाएगा, पश्चिम बंगाल हो जाएगा और असम हो जाएगा और अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा। टोटल चार राज्य सीमा साझा करता है। एंजिल जलप्रपात किस देश में स्थित है? एंजिल जलप्रपात जो स्थित है यह वेनेजुएला में स्थित, स्थित है। ऑप्शन क्या हो जाएगा? सी नंबर। इसकी ऊंचाई है नौ सौ उनासी metre, nine seven nine metre. Arctic एवं बेरिंग सागर को कौन सा जलडमरू मध्य जोड़ता है? आर्कटिक एवं बेरिंग सागर को जो जोड़ता है वह आर्कटिक सागर और बेरिंग सागर को बेरिंग जलडमरू मध्य जोड़ता है। आंसर क्या हो जाएगा? B number option. माली की राजधानी कहाँ है? माली की जो राजधानी है बमाको। ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए नंबर। जबकि अबूजा नाइजीरिया का राजधानी है, ये हरारे रहेगा तो जिम्बाब्वे का राजधानी हो जाएगा। लोमे जो है टोगो का राजधानी है। प्रश्न संख्या सिक्सटी फाइव देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा बंदरगाह पश्चिमी तट पर स्थित नहीं है? पश्चिमी तट पर नहीं है तो नहावा सोवा, मार्मोगोवा, कांडला ये सभी पश्चिमी तट पर है। कोलेरू पूर्वी तट का बंदरगाह। फेरम निम्नलिखित में से किसका लैटिन नाम है? तो फेरम जो है लोहा का लैटिन नाम है, संकेत एफ ही होता है। निम्नलिखित में से कौन सा एक जल प्रदूषक नहीं है? हिमनद जो है स्वच्छ मीठे जल का स्रोत है, न कि यह प्रदूषक है। बाकी सब प्रदूषक है। और आर्सेनिक, क्रोमियम, गाद। बिहार में पानी के किस रसायन का सांद्रण अधिक है? तो यह आर्सेनिक सर्वाधिक प्रदूषित जल बिहार में पाया जाता है आर्सेनिक से। निम्नलिखित पर विचार करना, इसमें कहा कि अम्लीय वर्षा के लिए कौन सा कारक है? तो एन ओ टू और एस ओ टू, सल्फर के ऑक्साइड और नाइट्रोजन के ऑक्साइड। आंसर हो जाएगा एक, दो और तीन, ऑप्शन बी नंबर। टमाटर किस अम्ल का प्राकृतिक स्रोत है? टमाटर जो है प्राकृतिक स्रोत है ऑक्जेलिक एसिड का। ऑप्शन क्या हो जाएगा? टी नंबर। जबकि साइट्रिक एसिड नींबू में पाया जाता है, एसिटिक एसिड सिरका में, टार्टरिक एसिड इमली में पाया जाता है। सोडियम हाइड्रोक्साइड का उपयोग किया जाता है किसमें? सोडियम हाइड्रोक्साइड का उपयोग साबुन बनाने में किया जाता है। यूरिया आमतौर पर इस्तेमाल किया जाने वाला नाइट्रोजन आधारित उर्वरक है, जो कि अमोनिया और किसके बीच रासायनिक अभिक्रिया द्वारा तैयार किया जाता है? अमोनिया और कार्बन डाइऑक्साइड के द्वारा तैयार किया जाता है। अगला प्रश्न क्या, नाभिकीय विखंडन में निम्नलिखित में से कौन सी किरणें नहीं निकलती? नाभिकीय विखंडन के द्वारा अल्फा, बीटा, गामा किरण निकलती है, अवरक्त नहीं निकलती है। निम्नलिखित में से किसकी कमी के कारण मानव शरीर में धीमी वृद्धि होती है? धीमी वृद्धि प्रोटीन के कारण होता है। नागफनी के पौधे में प्रकाश संश्लेषण निम्नलिखित में से किस भाग में होता है? तो तना में होता है। अनुवांशिकीय चिकित्सा के अंतर्गत अनुवांशिक विकार के साथ पैदा हुए बच्चों के उपचार हेतु जीन को व्यक्ति के किस भाग से लिया जाता है? तो कोशिका से लिया जाता है। रक्त वाहिका में रक्त का थक्का नहीं बनने का कारण क्या है? तो रक्त का थक्का नहीं बनता है शरीर में हिपैरिन के कारण। निम्नलिखित में से किस विटामिन को शरीर में संचित नहीं किया जा सकता है? तो शरीर में जो है विटामिन सी को संचित नहीं किया जा सकता। रुधिर के प्लाज्मा में निम्नलिखित में से किससे एंटीबॉडी निर्मित होता है? एंटीबॉडी जो है लिम्फोसाइट के द्वारा निर्मित होता है। ऑप्शन हो जाएगा बी नंबर। अगला प्रश्न संख्या, तंतु पास्थि फाइबर बोन संधि कहाँ पाई जाती है? फाइबर बोन संधि जो पाया जाता है कपाल में पाया जाता है। ऑप्शन क्या हो जाएगा? तो ए नंबर ऑप्शन हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा मानव शरीर की समन्वय प्रणाली है? मानव शरीर का जो समन्वय प्रणाली है तंत्रिका तंत्र, तंत्रिका और अंतःस्रावी तंत्र। ऑप्शन हो जाएगा सी नंबर ऑप्शन। अगला प्रश्न क्या है, सेक्रेटिन हार्मोन किसके द्वारा स्रावित होता है? सेक्रेटिन हार्मोन जो स्रावित होता है ग्रहणी के द्वारा। ऑप्शन हो जाएगा बी नंबर। यदि पृथ्वी पर गुरुत्वाकर्षण बल अचानक लुप्त हो जाए तो वस्तु के भार एवं द्रव्यमान पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो शून्य हो जाएगा। ऑप्शन हो जाएगा डी नंबर। निम्नलिखित में से कौन सदिश राशि नहीं, मतलब अदिश राशि बताना। तो आयतन अदिश राशि है, बल, विस्थापन, वेग सदिश राशि है। ध्वनि का तारत्व या तीक्ष्णता का निर्धारण किससे होता है? तो ध्वनि के आवृत्ति से होता है। विद्युत परिपथ में फ्यूज तार को लगाया जाता है किसमें? तो फ्यूज तार को गर्म तार में लगाया जाता है या जीवित तार उसी को बोला जाता है। अगला प्रश्न क्या, निकट दृष्टि दोष के संबंध में कौन सा कथन गलत है? गलत कथन बताना, इसमें मोटाई बढ़ जाता है, सही है। नेत्र लेंस की फोकस दूरी कम हो जाता है, सही है। नेत्र गोलक की त्रिज्या या व्यास में वृद्धि हो जाता है, सही है। जबकि प्रतिबिंब रेटिना पर बनता है, प्रतिबिंब रेटिना पर ना बन करके रेटिना के आगे बन जाता है, इसलिए आंसर क्या हो जाएगा? D number. कह रहा है कि किसी चालक तार के तापमान में, यहाँ पे प्रश्न छूटा हुआ है, तापमान में यदि यहाँ पे वृद्धि होगा तो प्रतिरोध क्या होगा? तो प्रतिरोध बढ़ेगा, ऑप्शन ए नंबर। नौसादर और नमक के मिश्रण को किस विधि से पृथक कर सकते हैं? नौसादर और नमक के मिश्रण से नमक को पृथक करने के लिए ऊर्ध्वपातन विधि का उपयोग करेंगे। संपीड़नों का निर्माण उस स्थान पर होता है जहां वायु दाब क्या होगा? तो वायु दाब उच्च होगा, आंसर बी नंबर। निम्नलिखित में से किस समिति का संबंध मुद्रा आपूर्ति से अवधारणा में परिवर्तन से है? तो वाई बी रेड्डी समिति का संबंध मुद्रा आपूर्ति के अवधारणा में परिवर्तन से। आंसर क्या हो जाएगा? ए नंबर ऑप्शन हो जाएगा। अगला प्रश्न क्या है, किसान को साख की उपलब्धता सुनिश्चित करने के लिए किसान क्रेडिट कार्ड की शुरुआत कब हुआ था? उन्नीस सौ अंठानवे निन्यानवे, ऑप्शन बी नंबर। अगला प्रश्न क्या, भारत में मुद्रा निर्गमन हेतु कौन सा प्रणाली अपनाई जाती है? तो मुद्रा निर्गमन के लिए न्यूनतम आरक्षित प्रणाली अपनाई जाती है। प्रत्यक्ष कर संहिता का संबंध निम्नलिखित में से कौन सा है? प्रत्यक्ष कर कौन सा? तो आय कर जो है प्रत्यक्ष कर है, बाकी उत्पाद कर, सेवा कर, बिक्री कर, ये सभी अप्रत्यक्ष कर है। कर भारत में सर्वप्रथम विशेष आर्थिक क्षेत्र ए सी जेड की स्थापना कहाँ किया गया था? तो ए सी जेड जो होता है इसे कांडला में स्थापित किया गया था, जो कि गुजरात में है। आंसर हो जाएगा सी नंबर। छियानवे सौ मैथ का प्रश्न है, इसका आंसर बता दिया जा रहा है। छियानवे नंबर प्रश्न का आंसर हो जाएगा डेढ़ सौ, ऑप्शन ए नंबर। संतानवे नंबर प्रश्न का आंसर हो जाएगा दो दशमलव five rupees, answer B number. Ninety eight का आंसर हो जाएगा सत्रह किलोमीटर। नाइन्टी नाइन का आंसर हो जाएगा अड़तालीस घंटे, डी नंबर। हंड्रेड का आंसर हो जाएगा सात अनुपात तीन, सी नंबर। आज के सेट का लास्ट प्रश्न था, अगला सेट आपको जल्द उपलब्ध करा जाएगा। वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट करें, लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर करें। Thank you, धन्यवाद।